इंटर इस्टेट ग्यांग उसकी गिरफ्तारी हुए यह बंजारा यह पूली स्टेशन का केस है और दिसंबर के महीने में 9 दिसंबर को पूली स्टेशन में यह कंप्लेंट रेजिस्टर हुआ जिसमें की कंप्लेंट ने बताया कि एक दिल पहले जब वो लोग बाहर गये थे और वापस जब भर आये तो उनको पताचला की घर के अंदर से वैल्यूबल जूलिरी सब मिसिंग है यह क्राइट नंबर 1117 बाई 2019 अंडर सेक्शन 381 आईपीसी बंजारा ही पूली सेशन में रेजिस्टर हुआ और कंप्लेंट के मुताबिक डायमंड जूलरी 1.5 करोड और गोल्ड ओर्नमेंट 1 करोड का मिसिग हुआ इस केस में यह जो रिकवरी अभी तक हुआ है इसमें लगबद 1 करोड का रिकवरी हुआ है और इसमें 6 मेंबर गैंग है जिसमें की 3 लोगों की गिरफतारी हुई है और इंक्लूडिंग गैंग लीडर रामाशीस मुखिया यह लोग जो गैंग का डिटेल है इंटर इस्टेट गैंग उसमें रामाशीस मुखिया जो लीडर है मदुबनी डिस्ट्रिक्ट बिहार का रहने वाला है और यह मदुबनी डिस्ट्रिक्ट नेपाल बॉर्डर से बहुत नजदीक है इसलिए इलो का नेपाल से भी लिंक था भागवद मुखिया यह भी मदुबनी डिस्ट्रिक्ट का रहने वाला है बिहार से राहूर मुखिया यह अभी एप्सकॉंडिंग है पहला दोनों का गिरफतारी हो चुका है लेकिन यह अभी एप्सकॉंडिंग है पितांबर मंडल यह भी अभी स्कॉंडिंग है भोला मुखिया अरेस्टेंट मदुबनी का और यह ड्राइवर कम एजेंट है यह पहले आइडेंटिफाई करता है एक फैमली को एक घर को जहां थेफ्ट या रॉबरी करना है और उसके बाद यह लोग कुक ड्राइवर स्वीपर गार्ड इस त और सब लोग मिलकर यह क्राइवर करते हैं हरी चर्ड मुखिया यह स्वीपर का काम करता है मदुबनी डिस्टिक बिहार यह लोग सब के उपर पहले भी बहुत सारे केसेज हैं जैसे पटना में वर्चा में बीरपूर दरवंगा चैन्नाई सिटी रजोरी गार्डन पुलिस इसलिए चैन्शनल नीयु डेली घर्यान्य गर्येटर के लाश साउंध डेली कालकाजी पुलिस टेशन डेली इसे तरीके से राहुन मुख्या एलियस दाहोल इसके उपर पतना दरवंगा रजोरी गार्डिर हर्याना-ुकृटर के लाश कालकाजी पुलिस सेशन में उनके उपर केस है जो एफोर है पीतांबर मंदल उनके उपर भी कमतनार सार्वा जार्खंड युदियाना पंजाब और जो एफाइव है भोला मुख्या उसके उपर बहुत सारे पुली स्टेशन में केसे रेजिस्टर हुए जैसे सुपाउल इटाया सहर साथ